नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं वीडियो री एग्जाम को लेकर बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदुओं को लेकर। और भैया इस भर्ती को लेकर कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं, वो तथ्य आपको पूरा विस्तार से बताने वाला हूं जो इस भर्ती के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। और अधिक समय वेस्ट ना करते हुए सीधा मुद्दे की बात करता हूं और बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट बात करूंगा, कोई फालतू ड्रामा नहीं, ठीक है। तो सबसे पहले भैया पॉइंट है, देखिए किस शिफ्ट में कितना नॉर्मलाइजेशन होगा। तो इस सवाल को लेकर बहुत सारे छात्र कई दिनों से बार-बार कमेंट कर रहे थे कि आखिरकार सर हमारी शिफ्ट में क्या होगा, हम 26 की पहली में हैं, हम 27 की पहली में हैं, हमारा कितना घटेगा और 26 की सेकंड और 27 सेकंड वालों कितना बढ़ेगा। तो इस सवाल का जवाब देने का प्रयास करूंगा सबसे पहले। <clears throat> तो भैया किस शिफ्ट में कितना घटेगा एक्चुअल में और कितना बढ़ेगा, ये एक्चुअल में बताना पॉसिबल नहीं है बिल्कुल भी। लेकिन जितना भी मैंने अब तक इस भर्ती का विश्लेषण किया है उसके आधार पर मैं इस निष्कर्ष पर पहुंचा हूं और बिल्कुल इस हिसाब से आप मान सकते हैं कि इतना कम से कम हो सकता है नॉर्मलाइजेशन, ठीक है। तो भैया जो सेकंड शिफ्ट वाले हैं उनको बता दूं, सेकंड शिफ्ट में 15 से 20 नंबर तक की बढ़ोतरी आपको देखने को मिल सकती है। और ये बात मैंने पहले बताई थी, आज फिर बता रहा हूं। और इस भर्ती को लेकर काफ़ी पॉइंट मैंने ऐसे दिए हैं जो किसी भी यूट्यूबर के पास अब तक नहीं थे, चाहे वो नॉर्मलाइजेशन को लेकर हो या किसी और पॉइंट को लेकर हो या कट ऑफ को लेकर हो, ठीक है। 15 से 20 नंबर का बढ़ोतरी आपको सेकंड शिफ्ट वालों को देखने को मिलेगी, ठीक है। और जो भी पहली शिफ्ट वाले हैं उनको नुकसान देखने को मिलेगा। फिलहाल मेरे पास है अपडेट 5 से 7 नंबर तक का, ठीक है। 5 से 7 नंबर तक का नुकसान देखने को मिल सकता है 26 की पहली, 27 की पहली को, इसके आसपास हो सकता है, 1-2 नंबर नीचे हो सकता है, 1-2 नंबर ऊपर हो सकता है। एक्चुअल बताना पॉसिबल नहीं है, आप समझ सकते हैं, ठीक है। तो ये तो बात है नॉर्मलाइज को लेकर। अब भैया बात कर लेता हूं एक महत्वपूर्ण बिंदु को लेकर कि आयोग का फैसला। दोस्तों आपको बता दूं, इसके री एग्जाम के रिजल्ट को लेकर upsssc बहुत जल्द फैसला करेगा। इस भर्ती को अब upsssc लेट करने के मूड में बिल्कुल भी नहीं है। और उम्मीद करता हूं ये जो आने वाला 7 से 8 दिन है, इन 7 से 8 दिनों में upsssc इस भर्ती पर जो उसको निर्णय लेना है वो ले लेगा। ठीक है, अब रही बात कोर्ट केस के बिंदु को लेकर, बहुत सारे छात्र ये बोल रहे हैं कि सर कोर्ट केस हो गया तो भर्ती फंस जाएगी और इस भर्ती का जो है भर्ता बन जाएगा, भर्ती पर स्टे मिल गया तो। तो एक बात मैं क्लियर कर देता हूं वीडियो वालों, आप सभी ध्यान से सुन लो, अभी इस भर्ती पर कोई भी स्टे नहीं है। ठीक है, कोर्ट ने कोई भी स्टे इस भर्ती पर नहीं लगाया है। स्टे लगाने का मतलब ये होता है कि आयोग उस भर्ती पर आगे कोई भी फैसला नहीं कर सकता और ना ही upsssc इस भर्ती की प्रक्रिया आगे बढ़ा सकता। ठीक है, ये होता है स्टे मिलने का मतलब। और इस भर्ती पर अभी भी अभी कोर्ट केस की कोर्ट की तरफ से कोई भी स्टे नहीं है। इसका मतलब ये हुआ upsssc जो चाहे इस भर्ती में फैसला कर सकता है। अगर उसके मन में रिजल्ट देने की है तो वो रिजल्ट दे सकता है, कोई रोक नहीं सकता। ठीक है, जो बात बोल रहा हूं बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट बोल रहा हूं और कट टू कट बोल रहा हूं। अगर upsssc चाहता है कि मुझे परिणाम देना है तो वो परिणाम दे सकता है। कोर्ट की अभी तक इस भर्ती पर कोई रोक नहीं है और ना ही कोर्ट ने अभी इस भर्ती पर स्टे लगाया है। ठीक है, बाकी upsssc के ऊपर है क्या फैसला करता है, और उम्मीद पूरी पूरी है कि सात से आठ दिनों में इस भर्ती पर फैसला हो जाएगा। ठीक है, यानी कि आप ये मानकर चलिए कि बहुत जल्द आपको इस भर्ती के संबंध में कुछ ना कुछ न्यूज़ मिल जाएगी। अब वो न्यूज़ क्या होगी वो तो भैया आने वाले कुछ दिन ही बताएंगे। ठीक है, और <clears throat> देखिए कुछ छात्र इस बात को लेकर परेशान भी हैं कि अगर कोर्ट ने स्टे लगा दिया तो भर्ती का भर्ता बन जाएगा। हाँ, ये बात बिल्कुल सही है। जो भी छात्र ये सोचते हैं कि भर्ती का भर्ता बन जाएगा तो वो सही सोचते हैं। अगर कोर्ट ने इस भर्ती पर एक बार स्टे लगा दिया तो वाकई में ये भर्ती बिल्कुल पिस कर रह जाएगी। छः साल ऑलरेडी हो चुके हैं, पौने छः साल, तो ये भर्ती बुरे तरीके से पिस जाएगी, भर्ता बन जाएगा, बैंगन का भर्ता। ठीक है, तो दुआ करिए कोर्ट जो है स्टे ना लगाए और बाकी जो भी फैसला हो, हम तो चाहते हैं सभी के पक्ष में हो। ठीक है, जो बात जायज़ है वो हो और कोर्ट जो फैसला करेगा वो मान्य होगा। ठीक है, बाकी अभी पॉजिटिव रहिए आप, भर्ती पर कोई स्टे नहीं है। upsssc चाहे तो लेखपाल की तरह इस भर्ती का रिजल्ट दे सकता है कोर्ट के फैसले के अधीन। ठीक है, अब <clears throat> पॉइंट क्या है ईडब्ल्यूएस का। अगर ईडब्ल्यूएस कोर्ट केस लंबा मैटर फंसा क्या, ये मैंने यहाँ पॉइंट लिखा है ईडब्ल्यूएस को लेकर। देखिए छात्र गए हैं ईडब्ल्यूएस को लेकर, सही बात है, और ये बात भी सत्य है कि उनको पेपर होने से अगर पहले जाते तो और अच्छा होता, फिर ये भर्ती और लेट ना होती। छब्बीस और सत्ताईस जून को इसकी परीक्षा हुई थी, अगर परीक्षा होने से पहले छात्र जाते ईडब्ल्यूएस को लेकर तो और अच्छा होता, एग्जाम से पहले ही आपका ईडब्ल्यूएस लग जाता।
अब बाकी देखिए कोर्ट का फैसला इस बारे में मैं कुछ नहीं बोल सकता, बाकी आप सब समझदार हैं, आने वाला टाइम बताएगा कि भर्ती में अब क्या निर्णय UPSSSC लेता है और क्या फैसला कोर्ट देता है। बाकी आपको मैंने बता दिया कितना नंबर किस शिफ्ट में बढ़ेंगे, एक आपको मैंने अनुमान बता दिया, बाकी एक्चुअल बात तो रिजल्ट आने पर ही पता लग पाएगी। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया आज का वीडियो, और किसी भर्ती को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी आपको सबसे पहले दे दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद जय भारत, हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।